घेस हैं एक दिख देख लोग बनाती है बिलकुल बड़े वाला बनाती तो अब हैसा लग रहा है ना जैसे हम भाबर के बीच आया होंगे तो भाबर तहई और देखी सकत आप उपर वह कितनी ज्यादा पीड़ वह देख और नीचे वह कितनी ज्यादा पीड़ पहुत जम्रीष शार नने को आप रस्तंग नावंद नेरा आपोने दाना लेरे को बसांसे पंचमीर वाँ योदे मुचारो लाद्योश योदे मुचारो माल्चो अन्तिजाम अजब तस्पी एक लेख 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 गुड मॉर्लिंग गाईज वेलकम तो अन्य व्लोग तो कैसा आप सभी लोग आए होप आप सब लोग ठीक होंगे तो हो चुक है फिर चेक नए व्लोग की शुरॉआत और आज के व्लोग की जो शुरॉआत हो रही है सुबे के 10 बजे सो हो रही है फिलाल अभी मार काऊं अप है बैनिताल मेला जो बैनिताल मेला है वह हमारे इलाके का परसिद मेला है क्यों होँआ पर बाबा मोहन उत्राखंडी ने तब किया था तो यार अभी आज 9 अगस्त को उनीका मेला लगता है वहाँ पर सो दोस्तों अभी हम पहुँच चुके रंडूली गाउं में और यहां तो जहता है क्या ही है तो अभी निकलते हैं यहांसे साघेलो और दोस्तों वह पोच चुके हैं ऊपर में आज च्च पहुँच के और यह वाला रास्ता जाता है पैदल बैनिताल के लिए और यहां से एक रास्ता उपर को जाता है वह जाता है कि रंडोली वालों के गौशालों के लिए फिलाल अभी हम लोग सिद्धे वही निकलते हैं और कापी ज्यादा कीचड़ भी हो रहा है देखी सकते हो आप लोग त तो कीचड़ दोने के लिए चारक है वह फिर से पानी के हो पर और हम लगे पड़े हैं सिद्धे आगे के और तो अभी ऐसा लग रहा है ना जैसे हम भावर के बीच आया होंगे तो भावरत है और देखी सकते हो आप उपर भी कितनी ज्यादा पीड़ पोदे और नीचे भी सुन्दर नजारा है यहां पर और आगे से दोस्त लोग लगे वही है और यह सामने आपको ताल दिख जाएगा तो ताल में इतनी ज्यादा घास जमी हुए है ना कुछ दिखने रहा और नीचे किचड़ी किचड़ हुड़का है पूरा तो अब ही हमारे साथ है रोईद ब्लॉगर तो रोईद भाई लगा है ब्लॉग बनाने में और आपको बता दो इंडिया का पहले एस्टो विलेज भी बंदा है और कितने सारे लोग आ रहे हैं देखी सकती हो और सामने में आप देख सकते हो गाए भैसे बिल्कुल मज़े से चारा खा रही है तो दोस्ता अभी पहुंच चुके हैं हम उस जगह में जहां पर इस्टेज बनाओ और सामने आप देख सकते हूं यहां पर बनाए हुआ इस्टेज और यहां पर हमको सबसे पहले मिल चुका अपने नरी भाई तो नरी भाई ने यहां पर कपलों की दुका लगार किये तो आप नरी भाई के पास आ सकते हो आप नरी भाई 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 तो जा के अंजली रोहित व्लोग के चैनल नाम ख्रया है अधिक आप देख शकते हो वहाँ पे जली भी लेके खाने के लिए तो मैंने एब जली भी खाई तो पता नी गल्ये में पता क्या हो गया तो कभी जादा खारी है है और तो पाँषे काने के बाद नो तो आप आपको बता दो पानी पीने के बाद थोड़ा सा सभी के मजे लेटे हम दून पहले और फेले करारी काराडी जली हो अपके बने लुझे लिखे हैं subjects करे 5 नो तो आपको बता दो जब से बारा पास में तब से आशिज भाई के साधर हूं कड़ प्रयाग में तो फिलाल अभी आशिज भाई मिल चुका है तो अभी थोड़े मस्ति करेंगे आशिज भाई के साथ आज बहनीतार में और चारो तरफ अभी आप देख सकते हैं कोहरा लग तो रोनेख है थोड़ा से गड़ड़ा गया है और बारिस आएगी फिर तो ज़्यादा गड़वाएगा दोस्तों अभी सारे दोस्तों मिल चुका है और नित्तू और सचीन बे आ चुके है भी हमारे साथ में को अभी हम सारे लोग जा रहे है आशिज भाई के पार्टी में पार्टी में है वो गोर खाकी पार्टी हो यार बिल्कुल मस्क वाली हुआर चलते है अभी यह बहुत दो भोके पड़े है यहां पेने तार मिला इनको खाने के लिए एदे की प्रतम भाई इसमें कम से कम 10 बटोरे खा चुके है भी तक है वैसे ही यार रावल बेटे हैं इ जाओ तो चले जी दोस्तों आभी हम लोग फिर से मेले से कापी दूर आ चुके हैं एकदम सांज सी जगों में तो अब हम लोग बैठे हैं यहां पर बिल्कुल मौसम जो है न अभी तक लग रहा था कि बारिश आने वाली होगी लेकिन अभी फिर से खुल चुका है मौसम और मौसम की हालत कुछ इस तरह है कि अभी बादल लग घरे होए है और काले काले इस साब चल लग रहा है कि काभी ज़्यादा बारिश आने वाली है और शौरब भाई और अब सिक भाई ने तो बाई काँ उपर ही लाग गए यह दोनों तो अपने ब्लोगर रोई भाई भी लगे हुए है पताने कहा कहा जाने में और दोस्त लोग यहां पर तो वग्याल है न जो कापी अच्छा और प्यारा सा लग रहा है और लोगों का आप दूर-दूर तक देखे सकते हो लोग दूर-दूर तक घूमने जा रहे हैं सच बत आइंचे को कि उच्छा जा रहे हैं तो भविशिबाना सबकों करना राश पीघ्री कर देखे सकते हैंचे कि आप नहीं यह जूर ऑफ की हाँगव को करना समार्ल कह पलां तो यहां पर आप सारे जा रहे। आस्क्रेलर पार्टी ब्लाट्रम आपे इस सबकों है तो यहां पर अभी आसी भाई की बाट दरी है और भया भी आस्क्रिम दे रहे हैं सबको कोई किसी किसंपा करेकान नहीं होगा हम हम अलुक है आट्यक्षी से निविदन है कि मुणच भाई अत्यक्षी और पारकंद की घोशना कर दी जाती है आज इसकला मंग से पारकंद की अगर आप लोग उमें से कोई गाने वाला है तो यहां आजाए जो आप लोग उमें से गाने वाला है अच्छा गाता है उसके लिए मंच खाले है आप लोगों की फर्मायस प्रे आखरी काना अफ लोगों के लिए आखरी काना यहां गांभ दा से ल्टिक्ति नोटि तरह Нंत ऐङैनोटि न्द से अजशन के बड़ोगे काना काफे लोग होना अपलें मुनें पसंदिक्धा अप लोग Хотя टीम नहीं से धन्य suo 같이 आप सुनेंगे दिलो आप से लोटी रे आप से लोटी रे चाल दिनों का तुक लेगी और चाल दिनों कुमे वनेगी तिरा दा से लाटी रे आप से लेगा ते को दूस्तों अभी कारे कराम आदा हो चुका है लगबग और 12 लग चुके है तो देखी सकते हो आप लोगग आदे से जादा लोगों के छाते खुल चुके है तो कारे कराम आज यहीं से समाप्त होगा और अगला करे कराम वह फिर कल और हो गए यांपर से श्टार्ट तो यार गाईस अभी आसुभाई हमसे अलवीदा होते हुए और वाई लोग मिलते हैं नाश टाइम नाश वीडियो में आसुभाई आसुभाई से फिल्म लेंगे हम केपीची मार्गण में तो इस दिन बिल्कुट बहेंकर वाली पार्टी होगी आज दो नॉर्मली था ऐसी तो दोस्तों अभी रोईद भाई यहां पर अपनी मा के लिए कुछ खरीते हुए रोईद भाई क्या करीता अपनी मा के लिए अची सी माला देख ले हमारी मॉम तबी तो मा के लिए ले जा रहे हैं हां सही बात है चले जी दोस्तों फाइनली अभी हम लोग निकल चुके बैन इताल से और अब समय आ गया है बैन ताल को बाई बाई बोलने का और अपने घर दुबारा जाने का तो अभी मेरे साथ है रोईद भाई हम दोनों लग चुके अपने घर को और लाश्ट टाइम प तो दिखा देता हूं तो यह रहता लाव तो अब एक प्रोब्रम होगी है मैं ऐसी आ रहा था तो मेरा पैर जो है ना फिसल की पानी में चले और मेरे जुते पूरे भीग चुके है और रास्ता आप देखे सकते कितना गंदा है या का तो यार आज कापी ज्यादा मज़े कि अब यह बने पूरा तयार हो जाएगा ना तो वे निताल में चार चांद और लग जाएंगे तो कुछ मलग मज़े ही कुछ अलग है यहां के और यह देख सकते हूं पूरा बैनिताल कितना प्यारा लग रहा है पीछी का फैनली दोस्तों अभी हम लोग पहुँच चुके है तो यहां से अभी हम जाना है अपनी गाड़ियों में तो अंदेरा भी होने वाला है तो फिलान आज के व्लोग को यहीं तक रखते है आई होप आपको यह ब्लोग अच्छा लगा और व्लोग अच्छा लगा तो लाइक शेर कमेंट जो कर देना और चैनल को सब्सक्राइब तो यहां मिलता हूं आपको सिद्धे नए ब्लोग के साथ और अभी मेरे साथ अमीद भाई तो काभी ज्यादा स्खरमा रहे हैं अब बतादो हैं अमीद भाई हमें जब बोलते मुझे ब्लोग में मत निकाल लगा रहा है क्योंकि अमीद भाई ना कुद अपनी सोचल मीडि में कभी अपनी फोटो पोस्ट करते ही नहीं है तो खैर कोई बाद नहीं हो तो अपने अपनी हो है ना किसी को पसंद नहीं होते हैं